नमस्कार, मैं Avinash Ranjan Gupta आप सभी का अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज की इस वीडियो में हम अध्ययन करने वाले हैं राजभाषा के विकास से संबंधित संस्थाएं, अर्थात राजभाषा जो हिंदी है उसके विकास से जुड़ी कुछ कुछ ऐसी संस्थाएं हैं जो निरंतर उसके विकास के लिए, उसके डेवलपमेंट के लिए काम करती रहती है। इस वीडियो में हम उन्हीं संस्थाओं के बारे में अध्ययन करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। राजभाषा के विकास से संबंधित संस्थाएं। सबसे पहली और जो शीर्षस्थ संस्था है वो है kendreey hindi samiti. इसके अलावा शिक्षा मंत्रालय के अधीन काम करने वाली जो संस्थाएं हैं वो है साहित्य अकादमी, नेशनल बुक ट्रस्ट जिसे हम लोग हिंदी में राष्ट्रीय पुस्तक न्यास कहते हैं, kendreey hindi nideshalay C H D central Hindi directorate, वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग जिसे हम लोग commission for scientific and technical terminology कहते हैं। उसके बाद गृह मंत्रालय, होम मिनिस्ट्री के अंडर में कौन-कौन सी संस्थाएं हैं? देखिए, राजभाषा विधायी आयोग, kendreey anuvaad byuro central translation bureau, rajbhasha vibhag। इसके बाद विधि और कानून मंत्रालय के अधीन राजभाषा विधायी 1975। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के अधीन काम करने वाली संस्थाएं हैं प्रकाशन विभाग जिसे हम लोग पब्लिकेशन डिवीजन कहते हैं, फिल्म प्रभाग जिसे हम लोग film division कहते हैं, पत्र सूचना कार्यालय press information bureau, Akashvani all India radio जिसे शॉर्ट फॉर्म में हम लोग ए I R भी कहते हैं, और दूरदर्शन जिसे हम लोग डी डी नेशनल के नाम से जानते हैं। तो हम इन सभी संस्थाओं के बारे में एक के बाद एक करके अध्ययन करते हैं। सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं kendreey hindi samiti पर। ये kendreey hindi samiti का मुख्यालय है दिल्ली में और इस समिति में कुल 41 सदस्य होते हैं। ये नई दिल्ली में स्थित है। नई दिल्ली में स्थित kendreey hindi samiti की स्थापना सन 1967 में हुई। kendreey hindi samiti वह शीर्षस्थ समिति है जो नीति निर्धारण में बड़े स्तर पर मार्गदर्शन उपलब्ध कराती है और राजभाषा नीति को लागू करने के लिए अंतर मंत्रालयी और अंतर विभागीय समन्वय सुनिश्चित करते हुए नीतिगत विषय से संबंधित निर्णयों के कार्यान्वयन का पर्यवेक्षण करती है। पर्यवेक्षण अर्थात सुपरविजन करती है। देखिए, ये जो संस्था है, ये संस्था हिंदी को कैसे प्रमोट किया जाए, अंतर मंत्रालय अर्थात मंत्रालयों के बीच में और अंतर विभागीय अर्थात इंटर डिपार्टमेंटल में कैसे हिंदी को ज़्यादा से ज़्यादा फंक्शनल बनाया जाए, कैसे हिंदी के जो नियम है जो भारतीय संविधान में वर्णित है कि कैसे हिंदी को प्रमोट किया जाए, इन सभी चीज़ों को kendreey hindi samiti अपने सुपरविजन में पूरा करती है। भारत के गृह मंत्री जो होम मिनिस्टर हैं, इस समिति के उपाध्यक्ष है अर्थात वाइस प्रेसिडेंट है और गृह राज्य मंत्री इसके सदस्य हैं। इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं अर्थात प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं वही इसके प्रेसिडेंट होते हैं। अब हम लोग आ जाते हैं दूसरी संस्था पर जो शिक्षा मंत्रालय के अधीन रहकर कार्य करता है और ये बहुत ही फेमस संस्था है जिसे हम लोग साहित्य अकादमी के नाम से जानते हैं। अंग्रेजी में इसे नेशनल एकेडमी ऑफ लेटर्स कहते हैं। देखिए, ये है साहित्य अकादमी का भवन जो दिल्ली में स्थित है। साहित्य अकादमी का प्रधान कार्यालय अर्थात मुख्य कार्यालय रविंद्र भवन 35 फिरोज शाह मार्ग, नई दिल्ली एक एक शून्य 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 एक में स्थित है। इस संस्था का काम क्या है? देखिए, भारत की राष्ट्रीय साहित्यिक संस्था साहित्य अकादमी की स्थापना भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ चौवन में की गई। भारत की प्रमुख साहित्यिक संस्था के रूप में ये अकादमी पुरस्कार, फेलोशिप, अनुदान अर्थात ग्रांट करना, प्रकाशन अर्थात पब्लिकेशन, साहित्यिक कार्यक्रम, लिटरेचर से जुड़े प्रोग्राम्स, कार्यशाला, वर्कशॉप, प्रदर्शनी, एग्जीबिशन के माध्यम से स्वयं द्वारा मान्यता प्रदत्त 24 भारतीय भाषाओं में साहित्य को संरक्षण एवं प्रोत्साहन प्रदान करती है। इसके कहने का मतलब हुआ कि भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भाषाएं राष्ट्रीय भाषाओं के रूप में मानी जाती है, लेकिन साहित्य अकादमी ने अपने स्तर पर 24 भाषाओं को मान्यता दे रखी है और उन 24 भाषाओं से जुड़े साहित्यों का संरक्षण करना, उसके साहित्य का अवलोकन करना, प्रकाशन करना, जन-जन तक पहुंचाना ही इसका मुख्य कार्य है। अकादमी भारत की सीमाओं के बाहर भारतीय साहित्य को प्रोत्साहित करने के लिए दुनिया के विभिन्न देशों के साथ साहित्यिक विनिमय कार्यक्रमों का आयोजन भी करती है। अर्थात दो देश मिलकर किसी प्रोग्राम का आयोजन करते हैं जिसमें हम अपनी संस्कृति, अपने साहित्य को वहाँ प्रतिनिधित्व करते हैं और वो लोग अपने साहित्य और अपनी संस्कृति को। इसका उद्देश्य है कि यह साहित्य को बढ़ावा दे। यह भारत की साहित्यिक गतिविधियों से जुड़ी शीर्षस्थ संस्था है, साहित्यिक गतिविधियों से जुड़ी सबसे बड़ी संस्था है ये। अब आते हैं हम लोग अगले संस्था की तरफ जो है नेशनल बुक ट्रस्ट, राष्ट्रीय पुस्तक न्यास। इसे देखिए, राष्ट्रीय पुस्तक न्यास नेशनल बुक ट्रस्ट भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय ministry of human resources and development के अधीन एक स्वायत्तशासी संगठन है। स्वायत्तशासी अर्थात ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में हुई और इसके प्रमुख कार्य हैं प्रकाशन अर्थात पब्लिशिंग करना इसका मुख्य कार्य है। तो पब्लिशिंग भी कैसा, देखिए, शिक्षा, एजुकेशन, विज्ञान, साइंस, साहित्य, लिटरेचर की उच्च कोटि की पुस्तकों का प्रकाशन कम मूल्यों पर जनता को उपलब्ध कराना इसका मुख्य कार्य है। इसके अलावा पुस्तक पठन को प्रोत्साहन देना, विदेशों में भारतीय पुस्तकों को प्रोत्साहन देना, लेखकों और प्रकाशकों को सहायता करना, अर्थात कोई अच्छा लेखक है वो अच्छे साहित्य की रचना कर सकता है तो उसको फाइनेंशियली ग्रांट देना, फाइनेंशियली हेल्प करना, बाल साहित्य को बढ़ावा देना इसका मुख्य कार्य है। इसके अलावा यह हिंदी, अंग्रेजी तथा अन्य प्रमुख भारतीय भाषाओं एवं ब्रेल लिपि में पुस्तक प्रकाशित करता है। ब्रेल लिपि एक ऐसी लिपि है जो दृष्टिबाधित अर्थात जो विजुअली इम्पेयर्ड होते हैं, जो देख नहीं पाते हैं, उनके लिए भी पुस्तकों का ये प्रकाशन करती है। यह हर दूसरे वर्ष नई दिल्ली में विश्व पुस्तक मेले का आयोजन करता है, जो एशिया और अफ्रीका का सबसे बड़ा पुस्तक मेला होता है। यह प्रतिवर्ष 14 नवंबर से 20 नवंबर तक राष्ट्रीय पुस्तक सप्ताह भी मनाता है। तो ये है नेशनल बुक ट्रस्ट, राष्ट्रीय पुस्तक न्यास का कार्य। अब हम लोग आ जाते हैं अगले बिंदु पर, जो है kendreey hindi nideshalay, जिसे हम लोग अंग्रेजी में कहते हैं सेंट्रल हिंदी डायरेक्टोरेट। देखिए, ये है kendreey hindi nideshalay का मुख्य कार्यालय। यहाँ देखिए, 1 मार्च 1960 को शिक्षा मंत्रालय, अब उच्चतर शिक्षा विभाग मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अधीनस्थ कार्यालय के रूप में kendreey hindi nideshalay की स्थापना हुई। कब हुई? 1 मार्च 1960 को, और ये एमएचआरडी के अंडर में कार्यरत है। इस संस्था के प्रमुख कार्य क्या-क्या है? देखिए, शब्दकोश एवं विश्वकोश का निर्माण करना, डिक्शनरी और एनसाइक्लोपीडिया का निर्माण करना, हिंदी एवं अन्य भारतीय भाषाओं के तुलनात्मक व्याकरण का निर्माण करना, तुलनात्मक कंपैरेटिव ग्रामर बुक का निर्माण करना भी इसका कार्य है। प्रकाशकों के सहयोग से लोकप्रिय पुस्तकों को प्रकाशित करना, पब्लिशर्स की मदद से लोकप्रिय जो बहुत ही फेमस पुस्तक है उसको प्रकाशित करना, विश्वविद्यालयों एवं उच्च शिक्षा संस्थानों द्वारा हिंदी भाषा एवं साहित्य के क्षेत्र में किए जा रहे कार्यों का समन्वय करना, संयोजन करना भी इसका कार्य है। देवनागरी लिपि तथा हिंदी वर्तनी का मानकीकरण करना, वर्तनी, वर्तनी मतलब हिज्जे या स्पेलिंग का मानकी, उसके स्टैंडर्ड फॉर्म को लाना, सामने लाना, परिवर्धित अर्थात एडवांस्ड देवनागरी का विकास एवं प्रचार करना, भारतीय भाषाओं से कुछ चुनिंदा रचनाओं को डिजिटल रूप में तैयार करना, अर्थात भारतीय भाषाओं के जो कुछ चुनिंदा रचनाएं हैं उनको डिजिटल रूप में ये तैयार करती है। चेन्नई, हैदराबाद, गुवाहाटी और कोलकाता में इसके चार क्षेत्रीय कार्यालय हैं। और आपको मैं बता दूं, अगर आप किसी भी प्रकार का जैसे Hindi diploma course, Hindi certificate course और मुफ्त की किताबें या आप कुछ अच्छी किताबें मंगवाना चाहते हैं तो आप सी एच डी के वेबसाइट पर जाकर आप कोर्स के लिए अपने आप को एनरोल भी कर सकते हैं और मेंबरशिप लेकर आप वहां से किताबें भी मंगवा सकते हैं। अब हम लोग आ जाते हैं अगले बिंदु पर, जो है वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग, इसे हम लोग अंग्रेजी में कहते हैं commission for scientific and technical terminology, ये है इसका मुख्य कार्यालय। सभी भारतीय भाषाओं के लिए पारिभाषिक शब्दावली के विकास के उद्देश्य से महामहिम राष्ट्रपति महोदय ने 27 अप्रैल 1960 को एक अस्थायी आयोग के गठन का आदेश दिया, जिसके अनुसरण में 1 अक्टूबर सन 1961 को भारत सरकार द्वारा वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग की स्थापना की गई। तो इसकी स्थापना का जो सबसे पहला श्रेय जाता है वो राष्ट्रपति, और राष्ट्रपति के आदेश के बाद ये अपने मूर्त रूप में आता है 1 अक्टूबर 1961 को। शब्दावली आयोग का मुख्य कार्य है मानक शब्दावली विकसित करना, मानक अर्थात स्टैंडर्ड शब्दावली विकसित करना तथा उसका प्रयोग, वितरण एवं प्रचार करना है। वैज्ञानिक एवं तकनीकी शब्दावली विकसित करने में राज्य सरकारों, विश्वविद्यालयों, क्षेत्रीय पाठ्यपुस्तक बोर्डों तथा राज्य अकादमियों के सहयोग से हिंदी तथा अन्य भारतीय भाषाओं में संदर्भ ग्रंथों, रेफरेंस बुक्स, सामग्री, मटेरियल का भी विकास सम्मिलित है। हिंदी तथा अन्य भारतीय भाषाओं की मानक शब्दावली को लोकप्रिय बनाने तथा इसके प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग निरंतर कार्यशालाओं अर्थात वर्कशॉप, संगोष्ठियों अर्थात सेमिनार, सम्मेलनों अर्थात कॉन्फ्रेंस, अभिविन्यास अर्थात ओरिएंटेशन प्रोग्राम तथा प्र-, प्रशिक्षण ट्रेनिंग कार्यक्रमों का आयोजन भी करता रहता है। तो इस तरीके से हम लोग देख रहे हैं वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग हिंदी के विकास के साथ साथ क्षेत्रीय भाषाओं के साथ भी समन्वय स्थापित करके क्षेत्रीय भाषाओं को भी बढ़ावा देती है। अब हम लोग आज आते हैं गृह मंत्रालय के अधीन कौन-कौन से संस्थाएं हैं जो हिंदी के विकास के लिए कार्य कर रही है। इसमें सबसे पहले आता है राजभाषा विधायी आयोग। देखिए, राजभाषा विधायी, विधायी कहने का मतलब हो गया लीगल। राजभाषा विधायी आयोग की स्थापना 1965 में हुई और 1975 को इसे विधि कानून मंत्रालय के अधीन कर दिया गया। राजभाषा विधायी आयोग के प्रमुख कार्य है, तो आपको एक बात याद रखनी है, पहले राजभाषा विधायी आयोग जो था वो गृह मंत्रालय होम मिनिस्ट्री के अंडर काम करता था। 10 वर्षों तक इसने होम मिनिस्ट्री के अंडर काम किया और बाद में इसे विधि और कानून मंत्रालय के अधीन कर दिया गया। इसके मुख्य कार्य क्या-क्या है? देखिए, केंद्रीय अधिनियमों के हि-, हिंदी पाठ का निर्माण करना, सेंट्रल रेगुलेशंस जो है उसका हिंदी पाठ का निर्माण करना, एक प्रामाणिक विधिक शब्दकोश बनाना, लीगल डिक्शनरी का निर्माण करना, केंद्र और राज्य, सेंट्रल और स्टेट दोनों की विधियों, लेजिस्लेटिव या जो कानून है, लॉज है, का हिंदी में पुनर्निर्माण, फिर से बनाना और पुनर्ग्रंथन करना, बनाकर उसको फिर से फंक्शनल बनाना ही इसका मुख्य कार्य है। यह है राजभाषा विधायी आयोग। अब आते हैं kendreey anuvaad byuro, central translation bureau. देखिए यह है सेंट्रल ट्रांसलेशन ब्यूरो की एक सभा का दृश्य। राजभाषा हिंदी के प्रगामी प्रयोग में, प्रगामी प्रयोग अर्थात प्रोग्रेसिव प्रयोग में अनुवाद की महत्वपूर्ण और अपरिहार्य आवश्यकता को देखते हुए, अपरिहार्य अर्थात कंपलसरी आवश्यकता को देखते हुए भारत सरकार के प्रशासनिक ढांचे में अनुवाद की सुनियोजित व्यवस्था आवश्यक थी। प्रशासनिक ढांचे, एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर में अनुवाद अर्थात ट्रांसलेशन की सुनियोजित व्यवस्था आवश्यक थी। 1 मार्च 1971 को गृह मंत्रालय के अधीन kendreey anuvaad byuro की स्थापना की गई और केंद्र सरकार के मंत्रालयों, विभागों, कार्यालयों, उपक्रमों आदि के असांविधिक प्रक्रिया साहित्य का अनुवाद कार्य केंद्र Hindi अनुवाद ब्यूरो को सौंपा गया। असांविधिक कहने का मतलब हो गया नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी। वर्तमान में kendreey anuvaad byuro राजभाषा विभाग गृह मंत्रालय के अधीनस्थ कार्यालय के रूप में कार्य कर रहा है। अब हम लोग आ जाते हैं राजभाषा विभाग पर। देखिए राजभाषा विभाग, राजभाषा विभाग भारत सरकार के गृह मंत्रालय के अधीन एक विभाग है। राजभाषा के बारे में संवैधानिक अर्थात कॉन्स्टिट्यूशनल और विधिक लीगल प्रावधानों के अनुपालन तथा संघ के कार्यालयीन प्रयोजनों के लिए हिंदी के प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए जून 1975 में गृह मंत्रालय के एक स्वतंत्र विभाग के रूप में राजभाषा विभाग की स्थापना की गई थी। तभी से यह विभाग संघ के कार्यालयीन प्रयोजनों हेतु हिंदी के प्रगामी प्रयोग के लिए प्रयासरत है। अर्थात राजभाषा विभाग जो है ये एक स्वतंत्र विभाग है और ये तरह-तरह से हिंदी को प्रमोट कर रहा है। आप राजभाषा के वेबसाइट पर जाकर W W rajbhasha dot gov dot in के वेबसाइट पर जाकर एक ऑनलाइन डिक्शनरी भी पा सकते हैं, साथ ही साथ तरह-तरह की पुस्तकें डाउनलोड कर सकते हैं। आप अगर अपने कंप्यूटर में हिंदी फॉन्ट इंस्टॉल करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। इस वेबसाइट पर आपको तरह-तरह की जानकारियाँ और अद्यतन इंफॉर्मेशन मिलती रहती है। अब हम लोग आ जाते हैं अगले बिंदु पर, विधि कानून मंत्रालय के अधीन। देखिए, राजभाषा विधायी 1975, जैसा मैंने कहा था, एक राजभाषा विधायी आयोग जो थी पहले गृह मंत्रालय के अंदर में था, बाद में 10 वर्षों के बाद राजभाषा विधायी आयोग 1975 विधि और कानून मंत्रालय के अधीन कर दिया गया। राजभाषा विधायी आयोग 1975, राजभाषा विधायी आयोग 1975 पहले गृह मंत्रालय के अधीन था, अब विधि कानून मंत्रालय के अधीन है। इसके प्रमुख कार्य क्या है? प्रमुख कानूनों के हिंदी पाठ का निर्माण करना ही इसका मुख्य कार्य है, क्योंकि बहुत सारे नियम और कानून ऐसे हैं जो अंग्रेजी में हैं, ये उसका हिंदी रूप प्रस्तुत करता है और उसे सरल भाषा में आम जनता तक को पहुंचाने की कोशिश करता है। अब हम लोग आ जाते हैं अगले संस्था पर, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के अधीन ये कुल पांच संस्थाएं हैं। सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं प्रकाशन विभाग पर। देखिए, department of publication, government of India, प्रकाशन विभाग। प्रकाशन विभाग राष्ट्रीय महत्व के मामलों और भारत की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत पर पुस्तकों का अद्भुत भंडार है। अर्थात यहाँ पर आपको तरह-तरह की पुस्तकें जो भारत की समृद्धि से जुड़ी हो, संस्कृति से जुड़ी हो, सभ्यता से जुड़ी हो, ये आपको मिलेगा। यह कला, इतिहास, संस्कृति, प्रतिष्ठित लोगों की जीवनी, वनस्पतियों, जीवों, विज्ञान, जीवों, विज्ञान, साइंस, प्रौद्योगिकी, टेक्नोलॉजी जैसे विषयों पर पुस्तकें, जर्नल, वार्षिक पत्रिकाएं और सीडी, कॉम्पैक्ट डिस्क प्रकाशित करता रहता है। प्रकाशन विभाग सूचना, मनोरंजन, भूमि, लोगों, विरासत, संस्कृति और समाज के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से राष्ट्रपतियों, प्रधानमंत्रियों के अभिभाषण, बाल साहित्य, कथा और गैर कथा सामग्री के व्यापक उद्देश्य के साथ, जिसका लक्ष्य बच्चों में मानव मूल्यों और वैज्ञानिक रुझान पैदा करना है, इन सब चीज़ों का प्रकाशन निरंतर करता रहता है। तो भारत सरकार का ये जो प्रकाशन विभाग है वो हर समय यही प्रयास करता रहता है कि भारत की सभ्यता, समृद्धि, संस्कृति, लोगों के बारे में, महान हस्तियों के बारे में आम जनता तक जानकारी पहुंचे। अब आ जाते हैं फिल्म प्रभाग पर, film division. ये देखिए फिल्म प्रभाग, सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा फिल्म प्रभाग, जिसका मुख्यालय मुंबई में है, मुख्यालय हेड ऑफिस का मुंबई में है। इसकी स्थापना 1948 में मुख्य रूप से सरकारी कार्यक्रमों और भारतीय इतिहास के सिनेमा रिकॉर्ड के प्रचार के लिए वृत्तचित्र अर्थात डॉक्यूमेंट्री और समाचार पत्रिकाओं का निर्माण करने के लिए किया गया था। अब तक film division ने कृषि से लेकर कला और वास्तुकला, उद्योग से लेकर अंतर्राष्ट्रीय दृश्यों, भोजन से लेकर त्योहारों, स्वास्थ्य से लेकर सेवा से लेकर आवास, विज्ञान और प्रौद्योगिकी से लेकर खेल, व्यापार और वाणिज्य से लेकर परिवहन, जनजातीय कल्याण से लेकर सामुदायिक विकास, सामुदायिक विकास अर्थात कम्युनल डेवलपमेंट आदि तक के विषयों पर 8000 से अधिक वृत्त चित्रों अर्थात डॉक्यूमेंट्रीज, लघु फिल्मों, शॉर्ट फिल्म्स, एनिमेशन फिल्मों और समाचार पत्रिकाओं का निर्माण किया है। प्रभाग द्वारा किए जाने वाले मुख्य कार्यकलापों में वृत्तचित्र फिल्मों का निर्माण, वृत्तचित्र, लघु और एनिमेशन फिल्म के लिए मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आयोजन आदि भी शामिल है। फिल्म प्रभाग के माध्यम से भारतीय राष्ट्रीय सिनेमा संग्रहालय भी स्थापित किया जा रहा है। तो फिल्म प्रभाग क्या-क्या करता है? पहले तो फिल्म प्रभाग तरह-तरह से भारतीय संस्कृति, समृद्धि और ज्ञानवर्धक कार्यक्रमों को डॉक्यूमेंट्रीज के रूप में, लघु फिल्म के रूप में या फिल्म के रूप में आम जनता तक प्रसारित करता है, उसका टेलीकास्ट करता है। और अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन जो मुंबई में होता है, ये उसके लिए भी मंच उपलब्ध कराता है। साथ ही साथ तरह-तरह की पत्रिकाओं का भी प्रकाशन ये करता है। तो अब हम लोग आ जाते हैं अगले बिंदु पर, पत्र सूचना कार्यालय, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो। पत्र सूचना कार्यालय की स्थापना 1956 में सरकार की नीतियों, कार्यक्रमों, पहलों अर्थात इनिशिएटिव्स और अचीवमेंट्स के संबंध में प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया पर सूचना प्रसारित करने के लिए भारत सरकार की एक नोडल एजेंसी है। यह सरकार और मीडिया के बीच एक माध्यम के रूप में कार्य करता है और मीडिया में आई लोगों की प्रतिक्रिया पर सरकार को फीडबैक भी प्रदान करता है। पीआईबी प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के महत्वपूर्ण कार्य हैं भारतीय और विदेशी मीडिया प्रतिनिधियों को मान्यता देना, प्रेस वार्ता और प्रेस कॉन्फ्रेंस करना, प्रेस और सार्वजनिक प्रतिक्रियाओं पर सरकार को फीडबैक देना, विकास परियोजनाओं के लिए प्रेस दौरों को आयोजन करना, जन सूचना अभियान पब्लिक इंफॉर्मेशन स्कीम का आयोजन करना, ये सब पत्र सूचना कार्यालय के कार्य हैं। अब हम लोग आ जाते हैं आकाशवाणी पर, जिसे हम लोग A I R All India Radio के नाम से जानते हैं। तो आकाशवाणी भारत के सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के अधीन संचालित सार्वजनिक क्षेत्र की रेडियो प्रसारण सेवा है।
भारत में रेडियो प्रसारण की शुरुआत मुंबई और कोलकाता में सन 1927 में दो निजी ट्रांसमीटरों से हुई। 1930 में इसका राष्ट्रीयकरण हुआ, अर्थात नेशनलाइजेशन हुआ, और तब इसका नाम भारतीय प्रसारण सेवा, इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन रखा गया था। बाद में उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम बदलकर आकाशवाणी रखा गया। आज यह राष्ट्रीय भाषाओं के साथ-साथ क्षेत्रीय भाषाओं में भी कार्यक्रमों का संचालन करता है। ये है ऑल इंडिया रेडियो। और अब हम लोग आ जाते हैं अंतिम संस्था पर, जो है दूरदर्शन। फेमसली हम लोग इसे जानते हैं डीडी नेशनल के नाम से। तो देखिए, दूरदर्शन भारत की सरकारी चैनल है। दूरदर्शन के प्रसारण की शुरुआत भारत में विधिवत रूप से 1976 को हुई। ऐसे पहले हो चुकी थी, लेकिन 1976 को विधिवत रूप से हुई। यह विश्व का दूसरा विशाल प्रसारक है। दूरदर्शन के राष्ट्रीय नेटवर्क में चौंसठ दूरदर्शन केंद्र, निर्माण केंद्र, 24 क्षेत्रीय समाचार एकक अर्थात इकाइयाँ, 126 दूरदर्शन रखरखाव केंद्र, 202 उच्च शक्ति ट्रांसमीटर, 828 लो पावर ट्रांसमीटर, तीन सौ इक्यावन अल्प शक्ति ट्रांसमीटर, 18 ट्रांसपोंडर, 30 चैनल तथा डीटीएच सेवा भी शामिल है। और ये है दूरदर्शन। और अगर आप कुछ दिनों पहले याद करेंगे तो कोरोना काल में दूरदर्शन पर एक प्रोग्राम आ रहा था जो बहुत ही फेमस था, रामायण और महाभारत। और हमारे समय में जब दूरदर्शन पर रामायण और महाभारत ये आया करता था तो सभी लोग अपने कार्य को छोड़कर टीवी सेट के सामने बैठकर बस केवल प्रोग्राम का मज़ा उठाते थे। तो इस तरीके से हम लोगों ने राजभाषा के विकास से संबंधित विभिन्न संस्थाओं का बहुत ही बारीकी से अध्ययन किया। उम्मीद करता हूं आपको मेरा ये वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा। हम पुनः मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।